बच्चों, पिछले वीडियो में मैंने आपको पृथ्वी से अग्नि तक यह पाठ समझा दिया था और उसका स्वाध्याय भी समझा दिया था। अब मुड़ते हैं भाषा की ओर। प्रश्न है, दाएँ पंख में उपसर्ग तथा बाएँ पंख में प्रत्यय लगाकर शब्द लिखो तथा उनके वाक्य बनाओ। अब उपसर्ग का क्या मतलब होता है, यह मैं आपको समझा देती हूँ। तो जो शब्दांश मूल शब्द के पहले जुड़कर शब्द के अर्थ में परिवर्तन कर देता है या मूल शब्द के अर्थ में विशेषता लाता है, उसे उपसर्ग कहते हैं। जैसे अ से असत्य, अधर्म, अशुभ, सु से सुपुत्र, सुमति, सुशील, कु से कुसंग, कुप्रथा, कुमति आदि। अब प्रत्यय, तो जो शब्दांश शब्दों के अंत में जुड़कर उनके अर्थ में विशेषता उत्पन्न कर देते हैं या परिवर्तन लाते हैं, उन्हें प्रत्यय कहा जाता है। जैसे विदेश में ई जोड़ने पर विदेशी, नागपुर में ई जोड़ने पर नागपुरी, वीर में ता जोड़ने पर वीरता, मधुर में ता जोड़ने पर मधुरता, दया में वान जोड़ने पर दयावान, गुण में वान जोड़ने पर गुणवान आदि। अब यहाँ पर उदाहरण के तौर पर दिन यह शब्द दिया है। इसे प्रति यह उपसर्ग लगाने के बाद शब्द हो गया प्रतिदिन और इसका वाक्य में प्रयोग मैं प्रतिदिन खेलता हूँ। और दिन को भर यह प्रत्यय लगाने पर शब्द हो गया दिन भर, वाक्य हो गया दिन भर नहीं खेलना चाहिए। अब दूसरा शब्द दिया है नम्र। इसे वी उपसर्ग लगाने पर शब्द हो जाता है विनम्र और वाक्य अंकिता बड़ी विनम्र लड़की है। और नम्र को ता यह प्रत्यय जोड़ने पर शब्द हो गया नम्रता। वाक्य हमें अपने माता-पिता के साथ नम्रता से बात करनी चाहिए। फिर शब्द है डर। इसे नी यह उपसर्ग लगाने पर शब्द हो गया निडर। वाक्य अनु एक निडर लड़की है। फिर उसे डर को पोक यह प्रत्यय लगाने पर शब्द हो गया डरपोक। वाक्य रुचिका एक डरपोक लड़की है। फिर शब्द है जल। इसे उपसर्ग लगाने के बाद शब्द हो गया निर्जल। वाक्य आज मेरी माँ का निर्जल उपवास है। और इसे प्रत्यय लगाने के बाद हो जाता है जलहीन। जैसे बारिश न होने से यह तालाब जलहीन हो गया। फिर शब्द है साहस। इसे उपसर्ग जोड़ने के बाद शब्द हो गया दुस्साहस। वाक्य इस तालाब में तैरने का दुस्साहस मत करो। और प्रत्यय लगाएँगे तो शब्द हो जाता है साहसी। वाक्य रमेश बहुत साहसी है। फिर शब्द है सत्य। इसे अ, यह उपसर्ग लगाने पर शब्द हो गया असत्य। वाक्य गांधी जी कभी असत्य नहीं बोलते थे। और वादी यह प्रत्यय लगाने पर शब्द हो गया सत्यवादी। वाक्य राजा हरिश्चंद्र सत्यवादी नाम से प्रसिद्ध है। तो इस प्रकार आपको ये जो दिए गए शब्द है, उनको उपसर्ग और प्रत्यय लगाकर शब्द बनाने हैं और उनके वाक्य बनाकर आपकी नोटबुक में लिखने हैं।